हेलो एवरीवन, नमस्ते, आदाब एंड सत श्री अकाल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, मज़े में होंगे और अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे होंगे। तो देखिए जी, आज के दिन की शुरुआत या कह लीजिए कि आज के व्लॉग की शुरुआत हो रही है मॉर्निंग से। मॉर्निंग के जो है बज ग्यारह बजने में अभी पाँच मिनट बाकी हैं और हम आ चुके हैं नीचे। नीचे का सारा काम फिनिश है, हमने भगवान जी का भी शुक्रिया कर दिया है और बाबू हमारा धूप सेक रहा है। नीचे ले आती हूँ। नीचे लाने की वजह ये होती है क्योंकि मुझे रहना होता है दोपहर तक यहाँ पर नीचे, और नीचे मेरा काम होता है। और क्या होता है कि बाबू को फिर मुझे ऊपर छोड़कर आना पड़ता है। मैं बिल्कुल ऊपर भी नहीं छोड़ सकती, मतलब टॉप फ्लोर पर भी नहीं छोड़ सकती क्योंकि आजकल बच्चे उड़ा रहे हैं पतंग और मुझे डर लगता है कि लगता है कि कहीं डोर वोर इसके लग ना जाए, इस वजह से तो मैं जो है इसको ऊपर नहीं छोड़ के आती हूँ छत पर। और फिर मैं इसको साथ में ले आई और इसको धूप की भी ज़रूरत है, सो इस वजह से मैंने सोचा साथ में ही ले जाती हूँ तो ये धूप भी सेक लेगा और अगर कोई आएगा तो फिर मैं इसको वो दूसरी तरफ कर दूंगी और फिर इधर से एंटर मतलब करवा लूंगी। और अगर किसी ने आना होगा तो सब मुझे कॉल कर कर ही आते हैं, तो इतना कुछ नहीं होगा। अगर कोई आएगा तो फिर मैं इसको छत पर भी छोड़ आऊंगी क्योंकि लड़कियां नीचे होती ही हैं, तो इस वजह से मैं इसको भी ले आई थी। और आज मैं बहुत खुश हूँ और खुशी की वजह अगर आपको बताऊं तो अगर मतलब बताने के लिए बहुत बड़ी है, ना बताने के लिए छोटी सी है। तो कल क्या हुआ कि कल मैंने, मैं यहाँ पर मतलब कोई सस्पेंस नहीं क्रिएट करना चाहती, सो मैं इसी वजह से व्लॉग की शुरुआत में ही बता रही हूँ कि क्या है। तो कल क्या हुआ कि मैं ना अपने हस्बैंड को, मतलब वो ना ऐसे अखबार पढ़ रहे थे तो लॉटरी की ऐसे खबर आ रही थी, जिस बंदे की भी लॉटरी निकली है उसकी, तो वो पढ़ रहे थे। मैंने इनको बोला कि आपने अपनी लॉटरी चेक की, तो इन्होंने बोला ना नहीं मैंने नहीं की, कौन सा निकलने वाली, जैसे हमारे पंजाबी में बोलते हैं, इन्होंने ऐसे बोला कि हाँ ਸਾਡੀ ਕਿਹੜਾ ਨਿਕਲਣੀ ਹੈ ਛੱਡ ਪਰਾਂ। सो पता नहीं क्या हुआ, मैं ना रात को सोने से पहले मेरा अचानक से मन किया कि उठ नंबर ना चेक कर, तो मैंने पीडीएफ निकाला गूगल से और मैं लॉटरी लेकर आई, क्योंकि इन्होंने ऐसे ही रख रखी थी कि इसको फेंक दे, अब कोई मतलब नहीं रहता इसका, अभी अब तो जिसके निकलने थे वो निकल गए, तो अब इसको क्या करना। तो इन्होंने ना फेंकने के लिए टेबल पर रख रखी थी, मैं लाई, मैंने नंबर उसका ना निकाला, तो ना मुझे भी ऐसा लगा कि हाँ नहीं निकलेगी, कोई नंबर है ही नहीं। लेकिन लास्ट में जाते जाते जैसे ही मुझे नंबर दिखा तो हमारा नंबर निकला हुआ था। मुझे पता नहीं क्यों इतनी खुशी हुई ना, क्योंकि एक होता है कि कुछ भी नहीं निकलना, एक होता है कि जितना हमने खर्च किया उतना ही निकल जाए तो हमारे दिल को उतन, बहुत तसल्ली होती है कि हाँ भाई जितना हमने खर्च किया था कि हमें उतना ही वापस मिल गया। मतलब अगर 500 भी निकल जाए, 500 की लॉटरी ली होती है तो 500 भी निकल जाए तो दिल को बहुत तसल्ली होती है।
कि हमारा 500 भी निकल आया। तो लेकिन हमारा 500 तो नहीं 500 से भी ज़्यादा ही निकाला भगवान ने। तो हमारा जो है मतलब लास्ट प्राइस उसका थ्री थाउज़ेंड था शायद तो हमारा वो निकला है नंबर। तो मुझे रात की बड़ी खुशी हुई कि हाँ चलो, कोई बात नहीं, थोड़ा ही सही, थोड़े से ही आगे मतलब इंसान बढ़ता है। और रश बहुत है बाहर, लोग जा रहे हैं और लोग मुझे देख रहे हैं कि किससे बातें कर रहे हैं। लोगों को कुछ नहीं पता, लोग कि मतलब हमारे इधर कभी किसी को पता नहीं कि मैं व्लॉगिंग वगैरह, किसी को क्या हमारे घर में नहीं पता तो लोग सोच रहे होंगे कि वीडियो कॉल पे लगी है, पक्का। <laughs> तो छोड़िए लोगों को लोगों को क्या। तो फिर मुझे ऐसे नहीं है कि कम निकली या ज़्यादा निकली, बस इतना है कि हाँ हमारा नंबर भी आया। भगवान मतलब सुनता है किसी को, जिसको जा, मैं तो यही सोचती हूँ कि ले लेनी चाहिए, लेकिन जब भी निकलने का दिन होता है, हम यही कहते हैं कि जिसको ज़रूरत है भगवान उसकी निकाले, क्योंकि हमारा, हम अच्छे से खा रहे हैं, हमारी सब ज़रूरतें हम खुद से पूरी कर रहे हैं तो इतना कुछ नहीं है। तो जिसको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है भगवान उसकी निकाले। और फिर ये तो रही lottery की बात तो ये हमारी निकली थी, वो मैंने आपको बता दिया। तो छोटी हो या बड़ी हो, खुशी तो खुशी होती है। तो अब जिसकी जब कभी अब अब भगवान ने अभी थोड़ी निकाली है, कभी ज़्यादा भी निकलेगी, देखो कब क्या हमारे संजोग बनते हैं। तो जी, अब मैंने आपको मतलब शुरुआत के ही व्लॉग में जो भी मेरी मतलब मुझे खुशी थी वो मैंने आपके साथ शेयर की। तो अगर आपको अच्छा लगे तो आप मुझे बताइएगा कि हाँ मेरी सोचनी ठीक है या नहीं, कि हमारी मतलब छोटी खुशी है या बड़ी खुशी है, खुशी को मतलब लेकर खुश हो लेना चाहिए, क्योंकि ज़िंदगी का कुछ नहीं भरोसा होता। तो नहीं छोटी छोटी चीज़ों से ही हमें खुश होना चाहिए। तो अभी जी मैंने शुरू करना है सिलाई का काम। मोबाइल मैंने टिका रखा है अपनी मशीन पर सिलाई की। तो अभी मैं करूँगी शुरू सिलाई का काम और फिर मैं आपको छत पर जाकर मिलूँगी, क्योंकि आज भी मेरा मतलब पूरा पूरा दिन बिज़ी रहने वाला है वो इस वजह से। तो क्योंकि अभी मैं मतलब ससुराल से आई थी तो उधर से आकर हमने खाना खाया, वो मेरे हस्बैंड चले गए ऑफ़िस। उसके बाद मैं नीचे आई, नीचे मैंने साफ़ सफ़ाई कर ली, सारा काम फिनिश कर दिया। उसके बाद मैंने व्लॉग स्टार्ट किया है और अभी मुझे सिलाई करनी है, ये कपड़े देने वाले जो पड़े हुए हैं। और फिर मैंने सोचा कि जिनके हैं उनके साथ में दूसरे भी कर दूं, वो एक बार ही आएंगे और ले जाएंगे। और एक बात और आपको बताऊं, ये वाली जो मैंने आज डाली हुई है, ये वाली बनाई है बहुत लगा लीजिए स्पेशल इंसान है, जो मतलब मेरे हस्बैंड की नानी है, उन्होंने ये बुनाई थी और ये मेरी सासू माँ की शादी की है और ये आज मैंने पहनी है, उन्होंने मुझे दी है आज, तो मैं लेकर आई, मैंने ले लाकर पहन ली। तो कितनी पुरानी है आप लगा लीजिए कि मतलब कितने साल हो गए उनकी शादी को भी, तीस बत्तीस मतलब चौंतीस पैंतीस साल से भी ऊपर हो गए। एटी सिक्स में हुई थी उनकी शादी, छब्बीस साल हो गए ना, छब्बीस, पता नहीं कितने साल, नहीं छत्तीस साल हो गए शायद, पता नहीं कितने, मुझे काउंट नहीं करना अभी मैंने करना कितने, पचासी पंद्रह पंद्रह बीस छत्तीस साल हाँ हो गए उनकी शादी को। तो छत्तीस साल पुरानी ये कोटी है। उनको शायद शादी में उन्होंने मेरी नानी सास ने बनाकर दी थी, तो आज मुझे मिल गई। तो देखिए कितनी पुरानी चीज़ें हैं और मतलब देखने में बिल्कुल नहीं है और इतनी मोटी भी है, बिल्कुल अच्छे से नहीं है। और अगर इन चीज़ों की केयर की जाए तो मतलब ये चीज़ें उम्र भर हम अपने साथ रख सकते हैं और पहनकर उनका एहसास भी कर सकते हैं। जो हमें छोड़ गए हैं वो ऐसे मतलब कुछ चीज़ें उनकी रह जाती हैं जिन वजह से हम उनको याद कर सकते हैं। तो चलिए जी, अब बातें मैंने बहुत कर दी। कुछ जो मुझे कमेंट आते हैं कि आप बोला कम करो, तो देखिए सारा व्लॉग बनाना होता है, बोलकर ही बनाऊंगी, अब चुप तो रहूंगी नहीं। जो भी काम करूंगी वो भी आपको बोलकर बताऊंगी और जो बातें करूंगी वो भी बोलकर करूंगी, तो चुप रहकर कैसे मैं व्लॉग बना सकती हूँ, है ना। तो खैर छोड़िए। तो चलिए अभी मैंने आज बिछानी है नई चादर, तो जब मैं छत पर जाऊंगी तब मैंने सारे काम पर लगना है, तो फिर मैं आपके साथ जो है आगे का व्लॉग कंटिन्यू करूंगी। अब के लिए बाय बाय। तो देखिए जी, जो मैं बेडशीट लाई थी कल, उनमें से मैंने एक बेडशीट जो है धुल दी है और ये सॉफ्ट वाली बेडशीट है, सो मैंने जो है डेलिकेट्स पे धुली है और अच्छे से साफ भी हो गई है। तो अभी बस सूखने वाली है, तो अभी इसको मैं निकाल कर धूप में डाल दूंगी और कल फिर इसको बिछाऊंगी और आपको दिखाऊंगी। तो देखिए जी, अब शाम के बज गए हैं साढ़े चार पूरे और मैं अभी मतलब लेटी हुई थी। काम तो अभी मैंने शुरू नहीं किया। मैंने जैसे कि आपको बोला था सुबह कि मैं करूँगी बेडशीट चेंज, तो बेडशीट तो मैंने जो नई लाई थी एक उसमें से धुल ली है, मतलब धुल ली है जो मुझे बिछानी है। तो मैंने सोचा कि कल मुझे कपड़े धुलने हैं तो क्यों ना मैं कल ही जो है बेडशीट चेंज कर लूँ, सुबह मैं कर लूँगी और उसके बाद वॉशिंग मशीन लगाऊंगी तो साथ की साथ धुल लूँगी। और अगर अभी चेंज करूँगी तो क्या होगा कि उसको उतार कर रखूँगी फिर कहाँ, और बकेट पूरी जो है भर जाती है इस वजह से। और बाकी थोड़ा सा किचन का काम है वो मैं बाद में करूँगी। तो अभी मैं फ्री बैठी हुई थी तो मैंने सोचा कि क्यों ना बुनाई का काम शुरू कर लिया जाए। ये है मेरे पास ऊन, ऐसे तीन तीन गोले रखे हुए हैं और ले आऊँगी। तो मैंने सोचा क्यों ना अपनी एक क्रोशिए से बुनकर जैकेट बना लूँ। मेरे पास जैकेट नहीं है, हाफ जैकेट जो होती है वो नहीं है। ज़्यादातर जो मतलब कार्डिगन फुल बाजू बस। तो ज़्यादातर जो फुल बाजू तो ज़्यादातर जो फुल बाजू के कार्डिगन होते हैं वो ही हैं मेरे पास। तो मैंने सोचा जैसे कि आज मैंने जो पहनी हुई थी वो मेरी सासू माँ ने मुझे दी थी, मेरी नानी सास की जैकेट। तो मैंने सोचा वैसे ही अपने लिए भी बुन ली जाए, क्योंकि मुझे बुनाई आती है, क्रोशिया वगैरह भी आता है और सिलाइयों से जो बुनाई होती है वो भी आती है। सिलाइयाँ वाली सिलाइयों वाली कोटी तो मैं वो मुझे फुल अपनी कार्डिगन सिलाई करनी है, लेकिन ये मैं हाफ स्लीवलेस जैकेट जो है सिलाई करूँगी, बुनाई करूँगी। तो अब मैंने सोचा कि क्यों ना आज शुरू कर लिया जाए। आज है संक्रांत और इससे अच्छा दिन क्या होगा। <laughs> कहते हैं ना जो काम संक्रांत को करो वो हम पूरा महीना करते हैं। सो शाम को जैसे मेरे पास फ्री वक्त होता है तो ऐसे करके मैं दस पंद्रह दिन में जो है अपनी तैयार कर लूँगी, ऐसा मैंने सोचा है। बाकी पता नहीं कितने दिन लगते हैं कितने नहीं, वो तो देखते हैं कि कितना टाइम मिलेगा, क्योंकि जितना टाइम मिलेगा उतनी जल्दी फिर मैं बुनाई कर पाऊँगी। और धूप में बैठकर तो फिर ज़्यादा अच्छे से बुनाई हो जाती है, क्योंकि हाथ अच्छे से चलते हैं। ठंड की वजह से नीचे यहाँ पर कमरों में अच्छे से बुनाई नहीं होती और जो है रोशनी भी कम होती है। तो मैं जैसे शाम को थोड़ी थोड़ी शाम को बुनाई कर लिया करूँगी और बाकी संडे को दोपहर को भी ज़्यादा टाइम जो है छत पर बैठकर फिर बुनाई कर लूँगी। तो इसका मैं आज करने लगी हूँ शुभ आरंभ। आपको भी मैं रोज़ रोज़ क्या ना काम करता हुआ दिखाई जाऊँ, वो ही मेरा रूटीन होता है सुबह से लेकर शाम तक। वो ही मैंने काम बांधे हुए होते हैं, सुबह उठना, ये करना, वो करना, दोपहर को खाना खाना, बर्तन साफ़ करने, दूध उबालना। रोज़ रोज़ आपको वो भी नहीं दिखा सकती, तो आप वो भी देखकर बोर हो जाओगे। तो चलिए आज आपको ये दिखाते हैं कि आज हम इसकी बुनाई करेंगे। तो चलिए फिर भगवान का नाम लेकर करते हैं शुरू। और अगर आप भी बुनना चाहते हैं तो आप भी मेरे साथ शुरू कर लीजिए। देखते हैं कि कितने टाइम में हमारी ये कार्डिगन बनकर तैयार होती है। तो चलिए फिर मैं इसके फंदे मतलब बुन लेती हूँ, जो क्रोशिया में बुननी होती है। ये देखिए मेरे पास क्रोशिया की सिलाई है और ये मैं दस नंबर की सिलाई यूज़ करने जा रही हूँ, क्योंकि इस न, इस ऊन पर दस नंबर की सिलाई अच्छे से चलेगी। तो जो मुझे कलर भी काफ़ी अच्छा लगा ऊन का, थोड़ा सा three D three D colour है, आप लगा लीजिए। एक ब्लू है, एक क्रीम है और एक पिस्ता सा कलर है, तीन कलर है। काफ़ी अच्छी लगेगी इसकी कार्डिगन। और जो डिज़ाइन मैं डालूंगी वो तो आपके साथ फिर मैं शेयर करूंगी ही, मैं कौन सा डिज़ाइन डालूंगी। तो ये मैं बनाऊंगी बड़ा साइज़, क्योंकि अगर मैं मतलब बड़ी बना लूँगी, मुझे ये ऊन जो होती है थोड़ी सी स्ट्रेचेबल होती है, तो अगर मेरी सासू माँ को भी पहननी होगी वो भी पहन सकते हैं और मैं भी पहन सकती हूँ। तो ऐसा मीडियम सा साइज़ बनाऊंगी। मुझे तो एक्सल आ जाता है, लेकिन मैं जो फंदे हैं थोड़े ज़्यादा डालकर डबल एक्सल बना लूँगी, क्योंकि फिर सर्दियों के सूट भी मोटे होते हैं तो उसके ऊपर से फंसी फंसी सी जैकेट अच्छी नहीं लगती, थोड़ी लूज़ हो तो काफ़ी अच्छी लगती है। तो चलिए जी फिर करते हैं शुरू और आप भी देखिए कि मैं कैसे जो है बुनाई करती हूँ। तो चलिए फिर। तो देखिए जी, मैंने बुनना कर लिया है शुरू। डिज़ाइन अभी बन रहा है। जब डिज़ाइन बन जाएगा पूरा पा, पास में कर लूँ। देखिए अभी डिज़ाइन, ये देखिए अभी डिज़ाइन जो है बन रहा है। तो जब बन जाएगा तो मैं आपके साथ शेयर करूँगी, क्योंकि अभी इतना बुनना है। अभी सिर्फ मैंने एक वो बनाई थी लड़ी सी, अब आगे जो डिज़ाइन बुनूँगी तो डिज़ाइन की मैं दो तीन लाइनें बुन लेती हूँ, फिर आपको दिखाऊंगी कि कैसा बना है। और अभी शायद ही मैं व्लॉग जो आगे कंटिन्यू करूँ, अगर कंटिन्यू करूँगी तो फिर मिलती हूँ आपसे, और शायद मॉर्निंग में कंटिन्यू करूँ, तो देखते हैं क्या होता है। तो चलिए फिर आपको मैं थोड़े टाइम बाद मिलती हूँ, जब तक मैं ये बुनाई कर लूँ, और बुनाई करने के बाद आपको दिखाती हूँ कि कितना मैंने बना लिया आज के आज ही।
तो यहाँ पर बुनाई करने के बाद मैं लग गई थी रात के खाने की तैयारी करने। डिनर में आज मैं बनाऊंगी येलो दाल, मतलब कि मूंगी की दाल, क्योंकि आज मंगलवार है, संक्रांत है। हमारे यहाँ मानते हैं कि यहाँ पर आज के दिन यहाँ मूंगी और मसूर की दाल नहीं बनती, सिंपल मूंगी की बनती है। और देखिए टाइसन कैसे कंबल में सो रहा है, बिल्कुल छुपा हुआ है, इसको इतनी ज़्यादा ठंड लग रही है, पता नहीं कैसे इतनी ये ठंडक जो है महसूस करता है। अभी तो इतनी ठंड आई भी नहीं है। तो देखिए कैसे बिल्कुल कंबल में छुपा हुआ है और इतनी गहरी नींद में सो रहा है। और अभी जो है मैं अपना काम कर रही हूँ, ये सो रहा है और मैं साथ में डिनर की तैयारी करूँगी और साथ में मैंने चला रखा है पाठ। शाम के छः बज गए हैं। तो चलिए जी इस ब्लॉग का यहीं पर करते हैं एंड, मिलते हैं आपको नेक्स्ट।